धन्वंती रामाराव एक नारिवादी और दूर दर्सी महिला जिनोंने भारत में फैमिली प्लानिंग परिवार नियोजन का निर्मार किया भारती परिवार कल्यान योजनाओं को वास्विक्ता बनाने वाली अगरणी महिला की कहानी राश निर्मार के पन्नों में खो गई है नमस्कार दोस्तो, स्वागत है हमारे चैनल पे दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सेयर और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी जानकारियां आपको हमेशा मिलती रहे दोस्तों, धन्वंती रामाराओ के कर्मट पर्यासों के कारण भारत विकासील देशों में 1952 में एक राष्ट ब्यापी परिवार नियोजन कारिकरम सुरू करने वाला पहला देश बन गया आम तोर पर दुनिया मार्गरेट सेंगर को जन्म नियंतर जागरुकता कारिकरमों की अगरड़ी पत परदर्सक के रूप में पहचानती है हाला कि भारत में परिवार नियोजन की निर्माता, धनमंती रामाराओ, मैलाओं के प्रजनन, अधिकारों की कटर परचारक और इंटरनेशनल प्लांड पेरेंट हुड फेडरेशन की सहसन सथापक और अध्यक्ष के परयासों को देश भूल गया है एक नारिवादी और दूर दर्सी धनमंती ने महसूस किया कि देश की अधिकान समस्याएं परिवार नियोजन की कमी से उत्पन्न हुई है उनके करमट और एकागर परयासों के कारण भारत विकासील देशों में 1952 में एक राश ब्यापी परिवार नियोजन कारेकरम सुरू अधियान सामिल है आईए पद्म भूसन भीजेता और भारत के परिवार नियोजन कारेकरम की संस्तापक धनवन्ती रामाराओ के बारे में जानते हैं धनवन्ती आर रामाराओ का जन्म हुबली अब करनाटक में धनवन्ती हांडू एक कस्मीरी ब्राहण परिवार में 1893 में था हुबली में अपनी स्कूली सिक्षा पूरी करने के बाद उन्होंने मदरास के प्रेसिडेंटी कालेज में पढ़ाई की क्वीन मेरी कालेज में उच्छ सिक्षा पढ़ाने वाली पहली भारती मैला में से ऐसे समय में जब लैंगी घुमकाओं ने मैलाओं को जगड रख था और पढ़ाई करना परंपराओं के विरुद्ध था वह मदरास में अपने पती वेंगल से मिली और साधी की और बाद में दोनों लंदन बस गए लेकिन धनवंती ने बाद में अपने मेमायर में उलेक किया की 1930 के दसक की सुरुआत में एक विदेशी भूमी में एक फले वर्सों में भारती सुतंतरता के लिए अभियान चलाने वाली कई संगटनों के साथ काम किया सरोजनी नाइडू के कहने पर उन्होंने मता अधिकार और सम्मान नागिर्कता के इंटरनेशनल अलाइंस आफ विवेन में भारत का निर्टुत किया उन्होंने महिला भारती अधिकांस कारियों को आकार दिया शायद इसका सबसे अच्छा उधारण ब्रिटिस संसत के परसिद सदस्य एलनोर राइबोन द्वारा आयोजित कांफरेंस आप इंडियन सोसल एविल्स में उनके संचिप्त भासन में मौझूद है 1941 में जैसे ही देश सोतंतरता की और बड़ा धन्वंती वापस बांबे आ गए जहां उन्होंने देश के महिला संगटोनों के साथ काम करना सुरू किया इस बीच वह चेतर की मलिन बस्तियों की उपेचित और बिकट परिस्थितियों से परिशान थी साथ ही उन्होंने देखा की बंगाल अकाल जैसी इस्तितियों के साथ देश में इस्तितियों बिगड़ती जा रही हैं और यह ध्यान दिया की कैसे बढ़ते आर्थिक गैप और गरीवी के बावजूद बच्चों को जन्म देना जारी रखा उसने जल्दी ही महसूस किया की जन्म नियंतर ही देश की अधिकांस समस्याओं का एक मातर उत्तर है इसलिए धन्वंती के लिए पहली चिनोती एक पारंपरिक समाज में अग्यानी और अनपर्ण लोगों को सिक्षित करना था उस समय के अधिकांस लोगों का दिड़ विश्वास था कि बच्चे भगवान की किर्पा से पैदा होते हैं और जन्म नियंतर भगवान की इच्छा के बिरुद था वह मैला सक्तिकरण की कटर परचारक थी और उनका मानना था कि बच्चे पैदा करने का निड़र मैलाओं के पास रहना चाहिए वह समझती थी कि यदि परजन का अधिकार मैलाओं के पास है तो जन्म नियंतर का कार्य आसान हो जाएगा इसलिए धन्वन्ती जन्म नियंतर कारकरम चलाया जो उनके हिसाब से राश्र निर्मार की दिसा में एक महतुपूर कदम बन गया 1949 में उन्होंने Family Planning परिवार नियोजन Association आफ इंडिया की स्थापना की यह सब भारत में जन्संक्या नियंतर के छेत में काम करने वाला सबसे बड़ा गैर सरकारी संगटन था जिसके गहन जागरुपता परियासों से भारत के परिवार नियोजन कारकरम को वैस्चिक मानता मिली और कई देसों ने इसे अपने राश्री एजेंडे के एक भाग के रूप में अपनाया दिल्चस्व बाद यह है कि उन्होंने अपने परिवार नियोजन जागरुपता कारकरवों के लिए पुर्सों को लच्छित किया क्योंकि महिलाओं की तुलना में पुर्सों के लिए उपचार आसान होते हैं इसके अलावा अगर पुर्सों को एक छोटे परिवार के मुल्ग का एसास होता है तो वे या तो इलाज करवाएंगे या अपनी पत्मियों को इसके लिए प्रसाहित करेंगे इस परकार स्वैक्षिक रूप से नस्बंदी करने वाले आदे मिलिन भारती पुर्सों का स्रे धन्वंती को जाता है उन्होंने उन लोगों की सोच को बदलने का परियास किया जो फैमिली प्लानिंग परिवार नियोजन के खिलाब थे मैलाओं को ससक्त बनाया और जन्म नियंतर्ण जागरुकता कारिकर्मों में पुर्सों को सामिल किया समाज में उनके बिलच्छन योगदान के लिए उन्हे पद्म भूसन से समानित किया गया था धन्वंती ने 1977 में अपनी आत्म कता एन इन हेरिटेज दमे मेर साफ धन्वंती रामाराव परकासित की जो अपने पाटकों को उनकी यादगार जीवन यातरा के अनूठे मिल अन्भव से परचित कराती है भारती परिवार कल्यान योजनाओं को वास्विक्ता बनाने वाली अगरणी महिला की कहानी राश निर्मार के पन्नों में खो गई है दोस्तों ये कहानी कैसी लगी आपको कमेंट करके हमें जरूर बताएं और धन्वंती रामाराओ के बारे में अपनी राय व्यक्त कर सकते हैं धन्यवाद